प्यारे बच्चों, हम पढ़ रहे थे कक्षा छः की गणित और इसमें हमने अपना पहला अध्याय अपनी संख्याओं की जानकारी को पढ़ना प्रारंभ कर दिया था और हम पूर्व में प्रश्नावली 1.2 के प्रश्न संख्या 1 व 6 पर चर्चा कर चुके हैं। अब हम आज पढ़ने वाले हैं प्रश्न संख्या सात व आठ। तो आइए शुरू करते हैं। प्रश्नावली 1.2 का सातवां सवाल। एक व्यापारी के पास रुपए इठहत्तर हज़ार पाँच सौ बानवे रुपये थे। उसने 40 रेडियो खरीदने का ऑर्डर दिया तथा प्रत्येक रेडियो का मूल्य रुपए 1200 था। इस खरीदारी के बाद उसके पास कितनी राशि शेष रह जाएगी? अर्थात जो उसके पास ये इतने सारे रुपए थे और इन रुपयों में से उसने 50 रेडियो, सॉरी 40 रेडियो खरीद डाले, फिर कुछ पैसे बचे, वो कितने बचे वो हमें बताना है। तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि 40 रेडियो आए कितने में, तो उसके लिए हमारी मदद कौन करेगा? एक रेडियो। अर्थात एक रेडियो का मूल्य कितना था? बारह सौ रुपये। ठीक है, तो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं उसके पास कुल धनराशि कितनी थी। तो कुल धनराशि थी इठहत्तर हजार पाँच सौ बानवे रुपये। ठीक है, इसके बाद बात आ रही है प्रत्येक रेडियो का मूल्य बारह सौ रुपये था, तो यहाँ पर पे हम प्रत्येक का मतलब एक होता है, तो एक रेडियो का मूल्य कितना हुआ? बारह सौ रुपये। तो 40 रेडियो का मूल्य कितना होगा? हम पूर्व में चर्चा कर चुके हैं। जब कभी भी हमें एक का पता हो और ज़्यादा का निकालना हो तो हम उसी मान को दोबारा लिख करके जितने मान निकालने हैं उससे गुणा कर देते हैं। अर्थात 1200 को जब हम 40 से गुणा करेंगे तो यहाँ पर पे इसका मान कितना आएगा, स्तंभ में कर लेते हैं 1200 इंटू चालीस। अगर आप देख पा रहे हैं तो यहाँ पे ज़ीरो बहुत सारे हैं जो कि हमारे को गणना करने में बहुत सहूलियत देने वाले हैं। हम इकट्ठे इन ज़ीरो को लिख लेते हैं, एक दो तीन, क्योंकि ये तो आना ही है। और 12 को 4 से गुणा कर देते हैं तो 12 चौके अड़तालीस, अड़तालीस और कॉमा लगाएंगे एक दो तीन, अड़तालीस हजार रुपये। अर्थात उसको इन सबको खरीदने के लिए अड़तालीस हजार रुपये खर्च करने होंगे। अब अगर आपको इस तरह से गुणा में दिक्कत आ रही है तो आप अपनी स्वेच्छा से ऊपर नीचे जैसे अपन करते हैं ना 1200 स्तंभ विधि से, आप ऐसे भी कर सकते हैं। मान तो इतना ही आएगा। अब बात करते हैं धनराशि शेष रह गई, तो पैसे तो उसके पास इतने थे, इतने रुपए थे ना, और इतने उसके खर्च हो गए, तो कितने शेष रहे? शेष के लिए हम क्या करते हैं, घटाते हैं, तो घटा देते हैं। ये लिखा इठहत्तर हजार पाँच सौ बानवे और इसके ठीक नीचे लिखा अड़तालीस हजार।
ठीक है, घटाया ये माइनस का निशान, तो यहाँ पर पे आ रहा है दो, नौ, पाँच और आठ में से आठ गए ज़ीरो और सात में से चार गए तो तीन। तो ये राशि कितनी आई? तीस हज़ार पाँच सौ बानवे। तो ये राशि शेष रह जाएगी। रुपये और लिख देते हैं, ठीक है। अब चलते हैं अपने अगले प्रश्न पे, जो कि है प्रश्न आठ। एक विद्यार्थी ने सात हज़ार दो सौ छत्तीस को छप्पन के स्थान पर पैंसठ से गुणा कर दिया। अरे ऐसा भी होता है, होता है, कभी-कभी हो जाता है। तो क्या किया उसने, सात हज़ार दो सौ छत्तीस को गुणा छप्पन की बजाय किससे कर दिया, पैंसठ से कर दिया, ठीक है। तो उसका उत्तर सही उत्तर से कितना अधिक था, करना तो किससे था उसको, छप्पन से, और कर दिया किससे, पैंसठ से, ठीक है ना। तो कितना अधिक था, ठीक है। तो पहले तो हम इनको ऐसा गुणा करके देखते हैं। तो आपकी सुविधा के लिए मैंने ये पहले से गुणा करके रख दिया है। हम गुणा करते हैं ना, तो ये आया मान चार इकाई ढाई सैकड़ा कॉमा लगाया चार लाख पाँच हज़ार दो सौ सोलह, और यहाँ आया चार लाख सत्तर हज़ार तीन सौ चालीस, ठीक है ना। तो आप देख पा रहे हैं पैंसठ है, बड़ी संख्या है तो बड़ा मान आया, और छोटी संख्या है तो छोटा मान आया। लेकिन ये तो ज़्यादा आ गया ना, इतना तो हमें चाहिए नहीं था, हमें तो ये चाहिए था। तो कितना अधिक आया, तो अधिक के लिए हम क्या करेंगे, इस मान से इस मान को घटा देंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर पे आप देख पा रहे हैं इस मान में से जब इस मान को घटाया तो मान आया पैंसठ हज़ार एक सौ चौबीस। ये हमारा सही मायने में उत्तर है, ठीक है ना। मतलब कहने का अगर वो पैंसठ के बजाय छप्पन से गुणा करता तो मान अलग आना था। अब वो पूछ रहे कितना अधिक है, तो अधिक हमने निकाल लिया। लेकिन अगर आपने ध्यान दिया हो तो इस सवाल में इसने संकेत लिखा है। क्या संकेत लिखा है? दोनों गुणा करना आवश्यक नहीं है, और हमने तो गुणा कर दिए, तो फिर क्या करना है? बिल्कुल एक छोटी सी ट्रिक या छोटी सी बात को हम समझ लेंगे तो और इतने लंबे चौड़े जो गुणा किए ना हमने और फिर उनको घटाया है, आवश्यकता ही नहीं थी। करना क्या था, आइए देखते हैं। हमें करना था कि जो हमारे पास संख्या है सात हज़ार दो सौ छत्तीस, इसको गुणा करना था किससे, छप्पन से, जबकि उसने गुणा किससे कर दिया, पैंसठ से। यही हुआ ना। तो कितने ज़्यादा अंकों से गुणा कर दिया उसने, कितने ज़्यादा अंकों से गुणा कर दिया, नौ अंकों से। तो हमें सात हज़ार दो सौ छत्तीस को वास्तव में किससे गुणा करना चाहिए था, नौ से, ठीक है ना। कितने अधिक, तो अधिक तो कितने हैं, अधिक तो नौ है ना। अर्थात अगर इसको इस तरह से समझें आप, सात हज़ार दो सौ छत्तीस को उसने गुणा कर दिया पहले पैंसठ से, जबकि उसको गुणा किससे करना था? सात हज़ार दो सौ छत्तीस को गुणा किससे करना था? छप्पन से, ठीक है ना। तो वो कह रहा है कितना अधिक है, तो हमने असल में जो किया था यही तो किया था, इस सारे गुणा को इस सारे गुणा से घटा दिया था और फिर मान निकाल करके घटाया था। लेकिन हम इसको डायरेक्ट भी कर सकते हैं। डायरेक्ट कैसे, वही इंपॉर्टेंट बात है। तो ये देखिए ध्यान से, अब आप क्या कर सकते हैं, इन दोनों पदों में ये पैंसठ और छप्पन अलग है जबकि ये सेम है, तो इसको हम बाहर निकाल सकते हैं। और पैंसठ में से छप्पन घटाए तो कितने आए, नौ। या यूं मोटे तौर पे ही समझ लेते हैं ना कि पैंसठ और छप्पन में कितना अधिक है, नौ अधिक है। तो सात हज़ार दो सौ छत्तीस को नौ से गुणा किया और मान आ गया पैंसठ हज़ार एक सौ चौबीस, जो कि यही है। तो आप समझ गए होंगे कि जब अधिक पूछा जाता है तो डायरेक्ट आप कितना अंतर है उससे गुणा कर दें और उत्तर आपके सामने होगा। उम्मीद है आपको ये दोनों उदाहरण समझ में आए होंगे। मिलते हैं नए प्रश्नों के साथ नए वीडियो में, जुड़े रहिए। धन्यवाद।